ये बैटरी है, मैं इस सर्किट को दोबारा बनाता हूँ। ये हमारा एक रजिस्टर है, इसके बाद ये दूसरा रजिस्टर है और यहाँ एक तीसरा रजिस्टर है। इसके बाद ये एक fourth one, this fifth one, this sixth one and seventh and last eighth resistance. हमको क्या करना है, ये ए और बी के बीच में से फ्लो होने वाला करंट निकालना है। क्या करना है? Each equal to 2 ohm connected to a 3 volt battery of negligible internal resistance, the current I in the circuit. तो इस सर्किट में आने वाला करंट I, तो A और B से फ्लो होने वाला करंट निकालना है। तो टोटल सर्किट में से निकालने निकालना है करंट कितना बह रहा है। तो पहला काम ये करेंगे कि टोटल सर्किट का इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस ले लेंगे। इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस के लिए यहाँ बड़ा बड़ा अजीब मसला है। अगर हम इन दोनों को सोचे तो ये दोनों पैरेलल नजर आ रहे हैं, लेकिन ये दोनों क्या में है बाबा, कैसे सीरीज में? ये ये अब यहाँ करंट डिवाइड हो रहा है, अब कौन किसके पैरेलल कौन किसके सीरीज, ये कुछ भी पल्ले नहीं पड़ रहा, बहुत ज्यादा मुश्किल हो रहा है काम। तो हम क्या करेंगे, ए और बी के बीच का इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस निकालेंगे, तो इसके perpendicular axis of symmetry imagine करने की कोशिश करेंगे। अब मैंने क्या किया, ये पूरे को ऐसा पलट के यहाँ डाल दिया, तो एग्जैक्टली ऊपर ऊपर आ जाएंगे। ये R1 और ये R2। अब आपको थोड़ा सा बुद्धि का इस्तेमाल करना पड़ेगा। मैं मिरर इमेज बना, इसको उठा के ऐसा लगा दूं तो ये क्या R3 इसके ऊपर आ जाएगा और इसका आधा वैल्यू उसके ऊपर आ जाएगा, ये इसके ऊपर आ जाएगा। मतलब ये मिरर इमेजेस हैं, ये मिरर इमेजेस हैं। मान लीजिए यहां से करंट I1 flow हो रहा तो यहां से भी कितना फ्लो होगा, I1 का ही फ्लो होगा। यहां से I2 flow होता है तो यहां से भी कितना फ्लो होगा। ये पॉइंट और ये पॉइंट एक्सिस ऑफ सिमेट्री के पैरेलल चल रहे हैं, इसका मतलब ये हो जाएंगे शॉर्ट। अगर ये शॉर्ट हो गए तो करंट यहां जाएगा ही नहीं, मतलब I1 यहां आ रहा था तो यहां भी कितना जाएगा I1, तो यहां भी कितना जाएगा I1, यहां कितना जाएगा I2, और यहां भी कितना जाएगा, खत्म। अब ये तीन कैमे हो गए सीरीज, और नीचे वाले तीन कैमे हो गए सीरीज, एक दो तीन, कितने टू टू ओहम के तीन रेजिस्टर सीरीज में, तो two plus two plus two कितना सिक्स ओहम, और नीचे two plus two plus two मतलब क्या सिक्स ओहम, तो ऊपर कितना है सिक्स ओहम, उसके पैरेलल में कौन है सिक्स ओहम, इक्विवेलेंट कितना हो जाएगा सिक्स बाई टू, मतलब थ्री ओहम का आर इक्विवेलेंट आ जाएगा पूरे सर्किट का। हम equivalent current potential to current into total resistance, total potential कितना है थ्री, करंट कितना है पता करना है, आर की वैल्यू कितनी थ्री, तो करंट आ गया वन एम्पियर। तो सर्किट में से फ्लो होने वाला करंट एक एम्पियर के बराबर होना चाहिए। है सिंपल। तो दिखने के लिए सर्किट काफी मुश्किल है, नहीं चाहते हैं समझ में। ये ट्रिक अप्लाई करने के बाद बहुत कम फ्रैक्शन ऑफ सेकेंड के अंदर 30 सेकेंड से भी कम में आपका आंसर आ जाएगा। सर्किट बहुत जल्दी सिंप्लीफाई हो जाता है। इसको एक्सप्लेन करना है और एक बार करना है। सीरीज में तीन कैसे लिए, मैं क्या करता हूं इसको मेट देता हूं।
अच्छा जी, मिरर इमेजेस कैसे बने उतना समझ गया? मिरर इमेजेस तो समझ आ गए। अब हम सर्किट के ऊपर दोबारा आते हैं। यहाँ से करंट I1 बहा तो यहाँ भी कितना बह रहा है? I1, क्योंकि यहाँ डिवाइड नहीं हो रहा ना। यहाँ से I1 आया तो I1 कहीं डिवाइड ही नहीं हुआ, तो यहाँ से I1 आया तो यहाँ भी I1 गया और यहाँ भी I1 गया। अगर ये तीनों सेम करंट फ्लो करवा रहे हैं, इसका मतलब तीनों के तीनों सीरीज में है। तो पहला रजिस्टर, उसके बाद दूसरा, उसके बाद तीसरा, कितने हैं ये? दो ओहम के। मुझे कैसे पता? क्वेश्चन में ही दिया हुआ है। तो ये दो दो ओहम के तीन रजिस्टर आ गए। अब नीचे वाले एक सर्किट के ताल्लुक से सोचिए, यहाँ पे I2 आया, ऊपर से कुछ करंट आया क्या? नहीं, तो I2 में कुछ भी नहीं मिला, तो आगे कितना गया? I2 ही गया। तो यहाँ से I2 आया, यहाँ भी I2 गया, ऊपर से कुछ भी नहीं आया तो यहाँ भी I2 ही गया। मतलब नीचे के सर्किट के अंदर भी तीनों रेजिस्टर में से same amount of current flow कर रहा है। इसका मतलब ये तीनों कैसे हो गए? सीरीज में हो गए। टू ओहम, टू ओहम और टू ओहम। तो ऊपर वाले तीन सीरीज में तो कितना हो गया? सिक्स ओहम। नीचे वाले तीन सीरीज में तो कितना हो गया? सिक्स ओहम। ये कैसे हैं? पैरेलल है, तो इक्विवेलेंट कितना आ गया? थ्री ओहम। तो V equal to I R, potential battery का थ्री वोल्ट है, करंट हमको पता करना है, रेजिस्टेंस थ्री है, तो करंट का वैल्यू आ गया थ्री वन एम्पियर। करंट एक एम्पियर के बराबर बहना चाहिए। ये दो और ये दो, ठीक है, ये बीच वाला एक है ना बेटे, ये ये डिवाइड नहीं होगा क्या? अब होगा क्या? ठीक है, मैं आपको एक्सप्लेन कर देता हूँ। एक्चुअल में ये वायर है, रेजिस्टेंस नहीं है। आपने बीच में से एक्सेस डाले तो यहाँ कितना आ गया? आर बाई टू, और यहाँ कितना आ गया? आर बाई टू। एक्चुअल में टू है ना, ठीक है, ये बेटर है। तो यहाँ आ गया आधा, यहाँ कितना आ गया? वन ओहम का, और यहाँ कितना आ गया? उसी तरह यहाँ वन, यहाँ वन। ये वन में से जितना करंट बहेगा, ये वन में से भी उतना ही बहेगा। तो आप ऐसा समझ सकते हैं कि यह तीन रजिस्टर नहीं है, चार है। पहला टू ओहम का, उसके सीरीज में वन ओहम का, उसके सीरीज में वन ओहम का, उसके सीरीज में टू ओहम का, तो वो सिक्स ही होगा। Two plus one, three plus one, four plus two, six, एक ही बात होंगी वो तो। लेकिन बराबर था, बिल्कुल बराबर था। ये वन ओहम गायब नहीं होगा। गायब कब हो सकता है? जब एक्सिस के परपेंडिकुलर हो, एक्सिस के पैरेलल अगर चलेगा। ये हमारा एक्सिस ऑफ सिमेट्री, पॉइंट्स के परपेंडिकुलर, एक्सिस के पैरेलल अगर चलता है तो हम उस रजिस्टर को कैंसिल कर सकते हैं, वरना नहीं। और कोई डाउट?